एक जंगल में तूनी नाम की चिडिया अपनी माटूंटूनी के साथ रहा करती थी तूनी चिडिया दुर्गी माता की बहुत भक्त थी वहाँ सुभै उठती और सिधा मंदर जाती और अपनी मादूरगा की सेवा करती थी वहीं रहने वाले पंडित जी भी तूनी चिडिया को इस सेवा भक्ती में देखते और बहुत खुश होते मंदर के पास तूनी चिडिया की एक फूलों के छोटी सी दुकान थी जिससे वहाँ अपना गुजारा करती थी एक दिन बल्लू नाम का कबुतर तूनी चिडिया की दुकान पर आता है और तूनी से कहता है अरे ये फूल केसे भी ये हैं? क्या ये ताजी फूल हैं? अरे हाँ हाँ साहब यह ताजे फूल हैं मैं अपनी माता के लिए रोज सुभा ताजे फूल टूर के लाती हूँ और उनकू माता के चड़नों में चड़ाती हूँ अच्छा अच्छा तो देदो मुझे इस थरा टूनी चड़िया की दुकान चलती वहीं पास में एक कालू नाम के कवई के भी दुकान थी वो जो पूजा की सामगरी बेजा करता था पर वहाँ टूनी से बहुत ही चड़ता था जोकि टूनी के ताजे फूलों की विक्री जादा होती थी और उसके फूलों को कोई नहीं पूशता था और इस तरह उस घमंडी कवई की कोई भी विक्री नहीं होती थी एक दिन कालू का हुआ सोचता है और फिर दूसरे दिन टूनी माता को फूल चड़ाने के लिए आती है तो देखती है अरे यहां तु माता के मूर्ती ही नहीं है और फिर वहाँ पर पंडिक जी भी आ जाते है अरे टूनी क्या हुआ तुम ऐसे क्यों दास हो अरे पंडिक जी देखो न माता के मूर्ती ही नहीं है अरे यह माता के मूर्ती कौन लोई गया अनर्थ हो गया तब इस सोर सुनकर वहाँ पर कालू भी आ जाता है और कालू पंडिक जी से कहता है अरे पंडिक जी आप इस तूनी पर भरोसा करके अपना मंदिर सौप जाते है क्या पता इस तूनी नहीं अपने गरीबी मिटाने के लिए माता की मूर्ती को चुराया हो अरे नहीं नहीं मैं माता की मूर्ती भला क्यों चुराने लगी मैं तू माता की सेवा करती हूँ अरे तुम जड़ी पक्षी तो होते ही ऐसे हो अरे पंडिक जी आप चलकर इसकी दुकान में क्यों नहीं देखते आउ आउ इसकी दुकान में चलते है अब टोने चडिया बहुत ही रोने लगती है और अपनी दमादुर्गा को याद करती है हे दुर्गा मा यदि मैंने आपकी मन से सेवा की हो तो आप मुझे इस बेजित होने से बचा लेना मा और इसके बाद वहाँ पर एक छूटी सी चडिया आती है और वहाँ चडिया पन्डिजी से कहती है अरे पन्डिजी मुझे सब पता है कि माता की मुर्थी किसमे चुराई है सबी कालु क prevention हाँ हाँ तो बताना किसमें चुराई है आप मेरे साथ चलो और वहाँ सभी कालू कवी के दुकान पर पहुंसते हैं और वहाँ चडिया कालू कवी के दुकान से माता की मूर्ती निकाल लेती है और फिट टोने चडिया उस चडिया का धन्यवाद करने के लिए जैसे ही पीछे मूर्ती है तो वहाँ चड़िया वहाँ से गायब हो जाती है इस तरह पंड़ जी और टूने चड़िया माता की मूर्ती को मंदर में रख देते हैं तभी टूने चड़िया कहती है भरे पंड़ जी वहाँ कोई मामूली चड़िया नहीं थी वहाँ तो मेरी मा दुरगा थी हाँ तूनी तुमने बिल्कुल सही कहा हाँ तो प्यारे दोस्तुम आज का सवाल है कि कालू कववा तूनी से क्यों चिर्टा था सही जबाब हमें जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में लिख बेजिये पहले पाँ जबाब देने वालों के नाम हम आपको स्क्रीन पर दिखाएंगे एक जंगल में कालू नाम का कववा और उसकी पतनी तूनी रहा करती थे कालू कववा एक किसान था जो खेती करकर अपना गुजारा करता था कालू कववा और तूनी चड़िया की शादी को पास साल हो गए थे पर शादी के इतने साल बाद भी अभी तक तूनी मा नहीं बन पाई थी इसलिए तूनी बहुत दुखी रहती थी एक दिन कालू कववा अरे तूनी तुम दुखी मत हुआ करो क्यूकि मैं तुन्हें दुखी नहीं देख सकता अगर भगबान ने हमारे वालाद नहीं दी तो इसमें तुम हरे क्या कशूर है नहीं जी मैंने शादी के बाद भी आपको ऑलाद कशूक नहीं दिया आप दूसरी साधी कर लीजिये अरे टूनी तुम कैसी बात कर रही हो मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता और फिर टूनी अंदर चाके रोने लगती है और बीबी मा से मन्नत वांगती है हे मा मैंने आज तक आपकी बहुत सेवा की है मा मुझ पर किरपा करो और फिर कुछ महिनों बाद टूनी एक अंडा देती है जिसमें से एक सुन्दर साब चिड़ा वाहर आता है अब कालू कववा और टूनी बहुत खुश थे तभी एक दिन कालू कववा मैं अपने बेटे को एक अपने निशाने जरूर दूंगा जिससे मेरा बेटा बहुत खुश रहेगा और वह जाके बाजार से एक लॉकेट लेके आता है और अपने बेटे को पहना देता है अब इसके बाद टूनी और कालू कववा अपने बेटे को बहुत प्यार से पालते हैं और उसका नाम चुन्नू रख देते हैं तभी बाजार में वह घूम रहे होते हैं और चुन्नू काफ़े खुश होता है तभी अचानक से मेले में भाग दौन मच जाती है अरे तूनी हमें अपने बेटे को लेके जलजी से यहां से भाग जाना चाहिए यहां तो बहुत भी अप्रा प्री मची है बागो यहां से तूनी और तूनी कालू अपने बेटे चुन्नू को लेके वहां से भागने लगते हैं तभी अचानक से उनका बेटा उनकी हातों से छूट जाता है और इतनी भीड में कहीं गुम हो जाता है तभी कालू और तूनी को दूलते दूलते सुवह से श्याम हो जाती है पर उन्हें उनका बेटा कहीं नहीं मिलता और वह अपने घर चले जाते हैं तभी तूनी हरे मेरे इतने दिनों बाद तो एक बेटा हुआ था और बोबी हमें छोड़की कहीं गुम हो गया अब मैं कैसे रहूंगी अरे तूनी तूनी तूना बंद करो हमें हमारा बेटा जरूर मिलेगा और फिर उनको ऐसे ही 20 साल गुजर जाते हैं अब कालू और तूनी बहुत बुड़ी हो चुके थे अब कालू ने खेती का काम बंद कर दिया था क्योंकि वह बहुत बुड़ा हो चुका था और वह अपने बेटी की याद में बिमार हो गया था इसलिए तूनी लोगों की घरों में काम करके अपना गुजारा करती थी तभी एक दिन तूनी एक घर में काम कर रही थी तभी उस पर एक बर्टन तूट जाता है तभी तूनी की मालकिन तूनी पर चिलाने लगती है ले बुड़िया तेर पर आप कुछ काम नहीं होता तू निकल जा मेरे घर से और उसको ऐसे निकल देती है तभी तूनी अपने घर पर आ जाती है और कालू से कहती है अब हमारा घर कैसे चलेगा आज मेरी मालकिन नहीं मुझे घर से निकल दिया है तभी वहाँ पर बलू नाम का एक कबुतर आता है और तूनी से कहता है अरे आप चिन्ता मत कीजिए मैं आपको दूसरी जगे काम दिलबा दूँगा ऐसा कहके वहाँ तूने चिडिया को अपने साथ अपने दोस्त की घर ले जाता है उसके दोस्त का नाम चुन्मुन चिडा था जो बहुत अमीर था अप तूने चिडिया उसी के घर में काम करने लगती है तभी चुन्मुन की पत्मी तुन्तुनी वहाँ पर आ जाती है अरे चुन्मुन जी आपने भी किनको काम दे दिया है अब ये बुडिया इस उमर में कैसे काम करेगी देखती हूँ मैं और तभी एक दिन चुन्मुन चिड़ा कही जाने के लिए तयार हो रहा होता है तभी तुनी चिडिया उसके कमरे में चाय देने के लिए आती है येलो मालक चाय आप लोग चाय पीलो और उसके बात कही जाना तभी अचानक से टूनी चडिया का ध्यान चुन्मुन चड़ा के गले पर जाता है और वह उससे पूछने लगती है अरे वेटा ये लॉकेट तुमको किस ने दिया तभी टून्टूनी चडिया कहती है अरे ए बुडिया क्या तुझे इनकी लॉकेट पर नजर है कहीं चुरा बच्पन में मेरी माता पिता ने मुझे दिया था और बच्पन में ही मेरी पाता पिता मुझे से विचल कगती है तभी तूने चड़िया भाग के कालू कुवे के पास जाती है और कालू कुवे से कहती है सुनो जी हमें हमारा बेटा मिल गया तभी तूने चड़िया कालू को लेकर चिन्मुन चड़ा के घर चाती है और उसको पूरी बात बता देती है तबी चुन्मुन चिड़ा और पिंटुने चिड़िया उन दोनों से माफी मांगते हैं और फिर उन्हें अपने साथ रख लेते हैं और फिर वहाँ सब कुशी कुशी रहने लगते हैं